कि आप भी शियर मार्केट और स्टॉक मार्केट के बारे में जानना चाहते हैं। है क्या का है जुए की तरह तो नहीं सट्टे की तरह तो नहीं कि लगाया है वैसा और उड़ गया और जब से हमने हरस्वत महता की वेब स्रीज देखी है तब से तो पूरा एक बवंडर सा आगे इंटरनेट में कि शेयर मारकेट शेयर मारकेट लेकि शेयर मारकेट होता क्या ह नमस्कार दोस्तों मेरा मैं राजी इंदर सिंग दावत नवरतन आई बीजी बड़ा बिजनस डॉट कॉम के साथ पिसले दो साल से काम कर रहा हूं और आज आपको बताने वाला हूं कि शेर मार्केट होता क्या है अब मुद्दा यह है शेर मार्केट होता क्या है अब आपको एकाउंट में 20,000 रुपे आपने सेव करके रखे हुए अब आप उन पैसों को इन्वेस करना चाहते हो लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है मैं इन्वेस कहा करूं अब इतना पैसा भी नहीं है कि बैंक आपको हर महने उसके अंदर बहुत तगड़ा ब्यास देगा कि आपक ये गोल्ड लेने की तो गोल्ड में भी आप जब लेती हो उसको तो 7-8 प्रतिसफत की रिटन वापस आती है और हमारे देश की अंदर इन जगों पर ही पैसों को इन्वेस करना सबसे अच्छा माना जाता है लेकिन अब बात ही आती है कि इस पैसों को तेजी से कैसे बढ़ पीट मिल सकता है और आप पैसे को बहुत तेजी के सांद स्केल कर सकते हो आगे बढ़ा सकते हो अब बात फिर आती है कि शेर मारकेट है कि तो और आसान करके समझाओ इसको समझने के लिए आपको एक उधारन और देता हूं जैसे हमारे देश की अंदर किसान करते हैं होता क करो इस खेट को मुझे आप दे थो हैं आप बोलते हो वह बोलता कि जी इसमें फसल लगाओंगा आप ऑफो ठीक है मुझे कैं मिलेगा वो आपसे कहता है कि भाइजस सब्सक्राबेट होगा उस PvT मैं यसकी न करूई तैक हसाब से कुछे आपको हिस्साद या आप बिल्कों और है आप बोलते हो जी क्या अब वो कहता है कि अगर मुनाफ़ा हुआ तो मुनाफ़ा हम दोनों में बटेगा लेकिन अगर नुकसान हुआ तो जितना भी मैं यहां पर अपने फसल में निवेश कर रहा हूं जो मुझे घाटा होगा मुझे आपकी जमीन का कुछ हिस्सा कंपणी यह कहती है कि इसके अंदर जो भी आप पैसा निवेश करोगे अच्छी बात है आप हमारे कंपणी में निवेश करो सेल्स हमारी मार्केटिंग हमारी प्रोडक्ट हमारा टीम हमारी सब कुछ हमारा और अगर कंपणी आगे बढ़ी तो हो सकता है आपके वह 20,000, 30,000 और दो लाग भी हो जाएं जरूर नहीं है कि आपकी वह पैसे दो लाग नहीं हो सकते कंपने आगे बढ़ेगी तो आपका पैसा अपने आप बढ़ेगा लेकिन अगर नुक्सान हुआ भाई साब तो इस नुक्सान को आपको भी जहलना पड़ेगा आप जो पैसा 20,000 वे इ दिया अब वो कहरा कि भाई वैसे फसल लगाऊंगा फसल होगी तो मुनाफ़ा दोनों का होगा और फसल नहीं होई तो इसमें नुक्सान दोनों का होगा और मुझे आपके कुछ परतिसत यारी खेट के कुछ हिस्से को मुझे बेशना पड़ेगा तो आप बोलतो ठीक है भ पर यह मैं 5% से ज़्यादा रिस्क नहीं जहलूँगा करना है करो नहीं करना है मत करो तो आप अपने जब इस्टॉक मार्केट शेयर मार्केट जब पैसा लगाते हो तो जो भी आप 20,000 रुपे अपने लगा रहे हो आपने 20,000 रुपे लग गए हैं अब इसमें मैं केवल पांच हजार ही जहल सकता हों 5,000 गर रुप्सान में जहल पाओंगा लेकिन बाकी का जो पैसा होगा उस पैसे को दावपी में रही लगाना चाहता है इसको पैसे करिस्क बहूर बोलता हूं क्यों कि यहां पर पैसे को लगया जाता है किसि टीप कंपनी के शेयर के उपर själv करने की उस company के हिस्सदारी आपने उस company के शेयर खड़ दिये जिसमें वह शेयर आपको हमारे इंडिया के अंदर दो पॉपुलर जो शेयर माकट के अंदर जो companies को लिस्ट करती हैं जो संस्थाएं उन संस्था का नाम है बॉंबे और दूसरी है national stock exchange यहां से ही हर company के share आप खریज सकते हो जो talk companies होती है यहां से जब आप share खरीदते हो तो उस company के आप hisseource को ले लेती हो अब उस company का profit बढ़ेगा तो आपको profit होगा अगर उस company क की गारी होगा तो आपको भी loss होगा अब आप बोलो किसे इसकें इसा की होता है क्योंकि इसके अंदर control आपके हाथ में नहीं होता आपके हाथ में केवल risk management का control आपके हाथ में होता है कि इतना परतिस्यت में इस share इस company की उपעर में loss ज्यहिल सकता हूँ क्योंकि सारा का सारा कंट्रोल भाजार के ऊपर होता है, share market एक मौसम की तरह है, कब यहां पर भाहिया बारिस हो जाए और कब यहां पर मौसम सुहाँणा हो जाए, कब यहां पर profit हो जाए और कब यहां पर loss हो जाए, किसी को नहीं पता, इसके चक्कर में बहुत सारे लोग किसी को नहीं पता कब आपके 20,000 रुपय, दो लाख हो जाएं, दो करोड हो जाएं, यह किसी को नहीं पता, ऐसी बहुत बहुत सारे आप जानते हूं Warren Buffett, Rakin's Engine वाला जितने लोगों को आप फॉलो करते हैं जो सफल ट्रेडर हैं वो दो ही चीज़ों को पर काम करते हैं पहला क्या कमपनी Sunrise है या पर Sunset है Sunrise का मतलब क्या होता है कि कोई कमपनी ऐसी कमपनी है जिसका जो प्रोड़क्ट है वह आने वाले फ्यू Sunset Industry कि अब वो इंडॉस्ट्री खत्म होने वाली है तो जो भी सफल ट्रेडर्स है वो दो चीज़ों पर फोकस करते हैं पहला कि Sunrise और दूसरा Sunset Sunrise है तो पैसे को नहीं लगाँगा लेकिन उसके अंदर भी वो दो चीजों को समझना बहतर तरीके से जानते हैं पहला Fundamental और Technical अब Fundamental क्या होता है और Technical क्या होता है इसके बारे में अब मैं आपको बताऊंगा जब आप Share Market के उपर इतनी information ले रहे हैं तो इन दुनों पॉइंट्स को समझना आपके लिए बहुत जरूरी है Share Market के अंदर वही इंसान वही टेडर सबसे ज़्यादा काम्याब होता है जो Fundamental को समझना जरूरी समझता है क्योंकि Fundamental यानि Company Growth क्या है, Turnover क्या है, पिसले रिकार्ड क्या है, जो पिसले इसके Shareholders हैं इसने इसको कितना कमा के दिया है, Stock Market के अंदर Shares का Price इसका कितना बड़ा ह इन सब चीजों को बोलते हैं Fundamental और एक होता है Technical जिसको मोलते है Chart Read, देखो चार्ट के अंदर कई बार लोग और Market और News उसको इतनी हाइप की साथ आगे बड़ा देती है कि उसका Price अपने आप उपर चलने लग जाता है और कुछ समय तक उपर चलता है उसके बाद जो Top के लो आपको समझना चाहिए कि Fundamental और की Company के अंदर दम है तो ही मैं पैसा लगाऊंगा भले यह वह Company कितनी ही नहीं हो कितनी ही पुरानी क्यों नहीं कितना ही उसका हुआ बना हो Market के अंदर जरूर नहीं जो चीज बाहर से दिखती है वो अंदर से भी हो हो सकता है बाहर से बड़ से कमाई वह ऐसी पैसा निवेस नहीं करते हैं कि उन्होंने नियूस देख ली अगबार में कुछ और देख लिया हाइप क्रेट हो रही है भाया मौसम चल रहा है बिल्कुल शेयर मांगेट का उन्हें लगा दो लगा दो तुम इसने लगा दिया आप भी लगा दो ऐसा बि और कई बार तो companies के अंदर जाके भी वहां जाके चक किया करते थे कि इनके team management किस तरह से हैं का owner कौन है उसके बाद जाके ही वहाब इन्वेस करते थे और उनके इन्वेस करने के बाद ही लोग उस company में इन्वेस किया करते थे क्योंकि लोगों को भरसा होता था कि अगर ये जॉब से कमाया उस पैसे को आपने लगा दिया और पैसा अगले दिनी खतम हो गया उस पैसे को लगाईए 5% अपने इंकम का 10% जॉब कर चला भी गया loss भी हो गया तो आपको गम ना हो क्योंकि उससे अप कुस्णा को सीखते रहोगे थोड़ा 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 पैसा नि इसलिए हम इसाथ थोड़े थोड़े पैसे सही अपने शेर मार्केट की जनरी को स्टार्ट करो क्योंकि पहले आप सुविंग पूल में तैरना से को उसके बाद जाकर समुद्र में कूल मारो थोड़ा थोड़ा पैसा लगाओगे समाझ में आ जाएगा कि क्या होता है क्या आप इन चीजों को फॉलो करते हो अब इन बातों के बाद आप कुछ चीजों का और ध्यान रखना है शेर मार्केट के अंदर जब भी आप शेर मांकेट की जर्नी स्टार्ट करोगे या कर रहे हो तो आपके पास एक डिमेट अकाउंट होना बहुत जरा जरूरी है जो हमार का सारा लेंदिन आपका DMAT account से ही होगा और जो profit आएगा उसको आप अपने saving account में या फिर अपने bank account में transfer कर सकते हो तो एक DMAT account अच्छा होना या फिर आप किसी अगर agent से बात कर रहे हो तो उसके साथ अच्छा तालमेल बिठा कर एक DMAT account को आपको खोलना बहुत ज़रा जरूरी है उसके बाद लेकिन बिना fundamental और बिना technical या चार्ट रीट को पढ़ना सीखे बिना share market के अंदर अगर आप उत्रोगे तो आपको 110% loss होने की संभावना जादा हो जाती है किसी के हावा हुआ की बातों में आके आप share market के उपर ऐसे निवेज मत करना क्योंकि बहुत सारे और टेक्निकल चीजों को सीखने के लिए आप मार दे गए नमबर पर 7830672667 पर कॉल करके आप fundamental और टेक्निकल इन दोनों प्रोग्राम्स के बारे में आपको डॉक्टर बिवेग बिंदर जी यानि की बड़ा बिजनस के अंदर जोहरे प्रोग्राम्स है उसको लेकर आपको fundamentals और टेक्निकल इन दोनों प्रोग्राम्स को आपको लेना चाहिए जिससे आप share market के अंदर बहुत अच्छा कासा पैसा आप बना सकते हो इन चीजों को सीखने के बाद लेकि इन चीजों को सीखे बिना पैसा निवेस मत करना मैंने पहले सीखा उसके बाद मैंने निवेस कर कि भी आप एक बार बहुत जरूर कर सकते हूं मिलते हैं आप से बहुत जल शेयर मार्केट के उपर वीडियो आपको कैसे लेगी क्या helpful रही या नहीं रही इसके बारे में आप मुझे comment box में जरूर बताना मिलते हैं आप से बहुत जल तब तक आपको बहुत बहुत धन्यमा कर आपको बहुत बहुत बहुति कर दो कर दो कर दो कर दो सकते हैं